दोस्तों, आज की शुरू आपको birth certificate online apply करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। अगर आपके बच्चे का उम्र 21 दिन तक हो चुका है और उनका birth certificate नहीं बनाए तो घर बैठे खुद से ऑनलाइन अप्लाई करके birth certificate बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे का उम्र 21 दिन से ज़्यादा हो गया है या फिर ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं, ज़्यादा उम्र के लोग हैं और उनका आप birth certificate बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा उम्र के लोगों का आप birth certificate कैसे बनाएंगे इसके बारे में भी आपको जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा कि अगर आपके बच्चे का जन्म किसी भी सरकारी अस्पताल में हुआ है तो उसमें आपको सरकारी अस्पताल से ही ऑनलाइन अप्लाई करना होगा और जैसे आप वहां से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो वहीं से आपके बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र बन जाएगा। लेकिन किसी कारणवश अगर आपके बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना है या फिर सरकारी अस्पताल में जन्म नहीं लिया है, इस बीच आप अपने बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाह रहे हैं तो किस तरह से आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, कैसे आप अपने बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र बनाएंगे, इसके बारे में आपको आगे स्टेप बाय स्टेप पूरे बारीकी से ऑनलाइन अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो आपको इस पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों, अगर आपके बच्चों का उम्र 21 दिन या 21 दिन से कम हुआ है और इस बीच आप अपने बच्चों का birth certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउजर में टाइप करना है C R S O R G I dot G O V dot in. ये लिख के आप जैसे ही सर्च करेंगे तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट तक पहुंचने में अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रहा है तो आपके सहूलियत के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, उस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब इस वेबसाइट पर आप जैसे ही आ जाते हैं तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ध्यान से देखेंगे तो जनरल पब्लिक साइन अप, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक फॉर्म के रूप में देखने को मिलेगा जिन्हें आपको पूरे बारीकी से स्टेप बाय स्टेप ध्यानपूर्वक भरना होगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको एक यूनिक सा यूजर आईडी लिख लेना है। जो भी आप यहाँ पे यूजर आईडी लिखेंगे अगर उस नाम से यूजर आईडी अवेलेबल होगा तो इस तरह से आपको राइट चिन्ह लग जाएगा और वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि इस नाम से यूजर आईडी अवेलेबल है। उनका दोस्तों यहाँ पे आपको एक यूनिक सा ईमेल आईडी यानी जो भी आपका ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी लिख लेना है। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर लिख लेना है और जो भी बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है, जन्म तिथि है, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो सिंपली आप कैलेंडर पे इस तरह से क्लिक कीजिएगा, कैलेंडर की मदद से आपको इस तरह से डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपको अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ से आपको सब डिस्ट्रिक्ट या तहसील का नाम आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको विलेज या टाउन का नाम सेलेक्ट कर लेना है, तो जो भी आपके विलेज या टाउन का नाम है इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन यूनिट, जो भी आपके नियर का रजिस्ट्रेशन यूनिट होगा वो नाम देखने को मिल जाएगा, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी कैप्चा कोड देखने को मिलेगा वो कैप्चा यहाँ पे एंटर करना है और रजिस्टर बटन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप रजिस्टर बटन पे क्लिक करें तो आपके ईमेल आईडी पे एक मेल भेजा जाएगा जिनमें आपको एक लॉगिन आईडी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से दोस्तों कि यहाँ पे आपको एक जो सो लॉगिन आईडी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो लॉगिन आईडी देखने को मिलेगा उस लॉगिन आईडी को आपको पहले नोट करके रख लेना है या फिर ये मेल डिलीट नहीं होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद दोस्तों कि यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, please click here to active your account. Simply आपको क्लिक here पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करें तो वहाँ पे आपको एक पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। जैसे आप एक यूनिक सा पासवर्ड बना लेते हैं उसके बाद आपका आईडी प्रॉपर तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा। अब जैसे आपका आईडी एक्टिवेट हो जाता है उनका आपको दोस्तों यहाँ पे लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए सिंपली आपको इस वेबसाइट पर आना है और यहाँ पे दूसरी के साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो जो भी आपको यूजर आईडी मिला है वो यूजर आईडी यहाँ पे एंटर करना है। जो भी आप पासवर्ड बनाएंगे वो पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। उसका दोस्तों यहाँ पे जो भी कैप्चा कोड आपको देखने को मिलेगा वो कैप्चा इस जगह एंटर करना है और लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे आप जैसे ही करेंगे आप इस तरह से यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बर्थ। सिंपली आपको बर्थ पे इस तरह से क्लिक कर देना है। अब जैसे आप बर्थ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन, इस पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक फॉर्म के रूप में आएगा जिन्हें आपको पूरे बारीकी से ध्यानपूर्वक भरना होगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपका प्राइमरी लैंग्वेज ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा, आप चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके चेंज कर लीजिएगा। तो मैं इंग्लिश पे ही क्लिक रहने दूंगा। उनके बाद यहाँ पे आपको सेकेंडरी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको कोई ऑफलाइन फॉर्म मिला है वो फॉर्म नंबर होते हैं तो वो आप फॉर्म नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं, अन्यथा ये मैंडेटरी नहीं है, इन्हें खाली भी छोड़ सकते हैं। उनका जितने तारीख को आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ से कैलेंडर पे क्लिक करके बच्चे का जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से उनका जेंडर बता देना है, जो भी जेंडर है, मेल है फीमेल है। उसका दोस्तों यहाँ पे अगर बच्चों का जो सो नामकरण हो गया है तो उसमें यहाँ पे बच्चों का नाम लिखना होगा। तो बच्चे का जो पहला नाम है वो नाम आपको यहाँ पे इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे पहला नाम हिंदी में लिखना है। यहाँ पे बच्चों का मिडिल नेम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे हिंदी में लिखना है। यहाँ पे बच्चों का अंतिम नेम यानी लास्ट नेम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे हिंदी में लिखना है। अगर ईमेल आईडी आधार नंबर है तो आप लिख सकते हैं, आधार कार्ड अगर जनरेट हो गया तो आधार नंबर लिख सकते हैं, अन्यथा ये दोनों कॉलम को खाली छोड़ना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको जन्म स्थान आपको बताना होगा बच्चों का। सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है और बच्चे का जन्म कहाँ हुआ है, जहाँ भी हुआ है उस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। उनका यहाँ पे बच्चों का जो सो डिटेल्स यानी जो भी उनका एड्रेस है वो एड्रेस आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो कुछ एड्रेस आपका ऑटोमेटिक पहले फिलअप रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने नियर का पिन कोड लिख लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों उनके पिताजी का जो यहाँ पे आपको नाम भरना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे उनके जो सो बच्चे के पिताजी का फर्स्ट नेम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे पहला नाम उनको हिंदी में लिखना है। उनका जो भी उनका मिडिल नेम है वो इंग्लिश में यहाँ पे लिखना है और यहाँ पे उनके जो सो पिता का मध्य नाम यानी जो आ, मिडिल नेम है वो जो सो हिंदी में लिखना है। यहाँ पे उनके पिताजी का लास्ट नेम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे अंतिम नाम हिंदी में लिखना है। उनका उनके पिताजी का जो आधार नंबर है वो आधार नंबर यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे ईमेल आईडी लिखना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों उनके माता जी का जो सो डिटेल देना होगा। तो उनके माता का जो भी फर्स्ट नेम है वो इंग्लिश में यहाँ पे लिखना है और फर्स्ट नेम यानी पहला नाम यहाँ पे हिंदी में लिखना है। यहाँ पे मिडिल नेम लिखना है इंग्लिश में और यहाँ पे मध्य नेम यानी कि जो मिडिल नेम हिंदी में वो आपको यहाँ पे लिखना होगा।
उसके बाद उनके माताजी का जो लास्ट नेम है वो लास्ट नेम इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे उनका अंतिम नेम हिंदी में लिख लेना है। जैसे मान लीजिए किसी का नाम है सोहन देवी, या एक उदाहरण पर्पस बता रहा हूँ, या मान लीजिए सोनी देवी है, तो ये फर्स्ट वाले कॉलम में आपको क्या करना है, यहाँ पे सोनी लिखना है, मिडिल नेम को खाली छोड़ देना और लास्ट नेम में आपको देवी लिख देना है। ठीक इसी तरह से हिंदी में भी लिख लेना। उनका यहाँ पे उनके माता जी का आधार नंबर लिखना है, ईमेल आईडी तो लिख सकते हैं, अन्यथा ये कॉलम को खाली छोड़ देना है। मोबाइल नंबर तो आप यहाँ पे लिख लीजिए। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दूसरे आपसे पूछा जा रहा है कि बच्चे का जन्म के समय माता पिता का पता, जब बच्चे का जन्म होते हैं या जन्म हो गए उस बीच बच्चे के जो माता पिता का क्या एड्रेस अभी करंट में वो आपको यहाँ पे भरना होगा। तो यहाँ पे दूसरी के सबसे पहले यहाँ पे बिल्डिंग नेम लिख लेना, हाउस नंबर लिख लेना, स्ट्रीट, यहाँ पे यानी कि उनका जो पूरा एड्रेस लिखा जाएगा और आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है, जो आपने ऊपर एड्रेस दिया वो एड्रेस और अस्थायी पता, जो माता पिता का अस्थायी पता है वो अगर दोनों सेम है तो उसमें आपको ये बॉक्स पे क्लिक कर देना है। अगर दोनों सेम नहीं है तो उसमें आपको ये कॉलम को खुद से फिलअप करना होगा। तो सेम है तो मैं इस तरह से इस बॉक्स पे क्लिक कर दिए। जैसे आप इस बॉक्स पे क्लिक करें तो ये वाले कॉलम सब ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना और यहाँ पे दूसरे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सूचना दाता, इस बॉक्स पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। इस बॉक्स पे आप जैसे ही क्लिक करें तो यहाँ पे आपका एड्रेस ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। यहाँ पे आपको नाम लिख लेना है और यहाँ पे आपको अपने एरिया का पिन कोड लिखना है। उसके बाद आपको सिंपली सेव बटन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप सेव बटन पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके बटन पे आप जैसे ही क्लिक यहाँ पे आपको एक फॉर्म के रूप में आएगा। यहाँ पे आपसे कुछ डिटेल्स ऑटोमेटिक फिलअप रहेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप ग्रामीण क्षेत्र से आए या शहरी क्षेत्र से। अगर शहरी क्षेत्र से आए तो टाउन पे क्लिक करना है, ग्रामीण से आए तो विलेज पे क्लिक रहने देना। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है, यहाँ से आपको धर्म बताना होगा, हिंदू है मुस्लिम है जो भी है उस पर आपको इस तरह से क्लिक करना है। यहाँ पे दूसरे उनके जैसे बच्चे का पिता कितना पढ़े लिखे है वो आपको यहाँ पे बताना होगा। तो जैसे मान लीजिए माध्यमिक है, मिडिल है, तो इस पर हमने क्लिक कर दिया। बच्चे के जो पिताजी है उसका क्या ऑक्यूपेशन है, क्या काम करते हैं, जो भी काम करते हैं उस पर आपको इस तरह से क्लिक करना। यहाँ पे माताजी, उनके माताजी कितने पढ़े लिखे हैं वो आपको यहाँ पे बताना होगा। तो मैं इस तरह से यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। और उनके माताजी क्या काम करते हैं, जैसे गृहिणी है, हाउस वाइफ है, तो इस तरह से गृहिणी पे क्लिक कर दिए। उनका दूसरे यहाँ पे आपको अन्य सूचना भरना होगा। अन्य सूचना में दूसरे के यहाँ बताया गया कि माँ की उम्र पूरे साल में पहली शादी के समय, शादी के समय उनके माँ का उम्र कितने थे, तो जैसे मान लीजिए बाईस वर्ष थे तो मैं इस तरह से बाईस वर्ष लिख लिए। उनका दूसरे के यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जब बच्चे जन्म लिए तो उस बीच उनके माँ का उम्र कितने थे, तो जैसे मान लीजिए कि तेईस वर्ष है तो मैं इस तरह से यहाँ पे तेईस वर्ष लिख लिए। उसके बाद दूसरे के यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जब वो बच्चे जन्म लेते हैं क्या उससे पहले उनके माँ के पास और कितने बच्चे हैं, तो जैसे एक और होंगे तो एक लिख लेना, जितने भी होंगे वो आपको यहाँ पे लिख लेना है। उसका दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह से क्लिक करना है और इस पर आप जैसे ही क्लिक करें तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जब बच्चे के माँ के जन्म लिए तो वो किस तरीके से हुए वो यहाँ पे आपको बताना होगा। जैसे कि परंपरागत प्रसव, उसका जो रिश्तेदार अथवा अन्य के जगह पे या डॉक्टर या नर्स के पास जहाँ भी हुए उस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको प्रसव की प्रक्रिया जैसे नॉर्मल जैसो यहाँ पे डिलीवरी हुई है तो इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना। और बच्चे का जब जन्म लिया तो उस बच्चे का आ, कितने किलोग्राम के थे, जैसे मान लीजिए कि पाँच किलोग्राम के थे, तीन किलोग्राम के, जितने भी थे उतना आपको यहाँ पे लिख लेना है। तो मैं इस तरह से दो के जी लिख लिए।
उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, ये जो सो ऐसे मैंडेटरी नहीं है, आप चाहे तो भर भी सकते हैं कि गर्भधारण का समय सप्ताह में कितने बार हुआ तो वो आपको यहाँ पे बताना होगा। उसका दूसरे यहाँ पे आपको जो है एक रिपोर्टिंग फॉर्म अपलोड करना होगा। तो ये रिपोर्टिंग फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या गूगल से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये रिपोर्टिंग फॉर्म होते हैं, इन्हें आपको प्रिंट करना है, पूरे बारीकी से भर लेना है। उनके बाद आपको यही स्कैन करके आपको वहाँ पर अपलोड करना होगा। तो अपलोड कर लीजिएगा। वो फॉर्म कैसे भरा जाता है उस पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। उसका दोस्तों यहाँ पे आपको कोई एक टिप्पणी लिखना है और सेव बटन पर इस तरह से क्लिक कर देना है। सेव बटन पर आप जैसे ही करें दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन हाईलाइट हो जाएगा। ओके बटन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करें तो यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। मैंने जो सो यहाँ पे डेमो पर्पस बताया है तो इसलिए यहाँ पे कुछ डाटा जो सो यहाँ पे खाली देखने को मिल रहा है, हालांकि मैं सिक्योरिटी रीजन से ब्लर कर दूंगा। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना और यहाँ पे दूसरे सबमिट बटन लास्ट में देखने को मिलेगा। सिंपल आपको सबमिट बटन पे इस तरह से क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ पे लोडिंग लिया जाएगा, आपको कुछ सेकंड वेट कर लेना है। और वेट करने बाद दोस्तों के यहाँ पे आपका फाइनली जो है यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा। सिंपल आपको डाउनलोड बटन पे क्लिक करना और इस, इस तरह से आपका सफलतापूर्वक online apply हो जाएगा। अब जैसे आप इस तरह से online apply कर लेते हो, online apply करने के बाद आपको ये रिसीविंग और जो भी आपको डॉक्यूमेंट सब है, जैसे कि बच्चे का जो टीकाकरण सब होते हैं, जो भी प्रमाण पत्र सब है, जो भी डॉक्यूमेंट है, वो सारे डॉक्यूमेंट और ये रिसीविंग लेके आपको जो सो अपने near registrar birth and death जो सो जो रजिस्ट्रार ऑफिस होते हैं वहाँ पे आपको जो सो जाना होगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आप ब्लॉक भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ से आपको पूरे जानकारी मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप जो सो ऑनलाइन खुद से 21 दिन या 21 दिन से पहले वाले बच्चों का online apply कर सकते हैं। अब जानिए कि अगर आपके बच्चे का उम्र 21 दिन से ज़्यादा हो गया या ज़्यादा उम्र के लोगों का आप birth certificate बनाना चाह रहे हैं तो उस बीच कैसे बनाएंगे, तो उस पर हमने पहले से वीडियो बना रखे हैं। अगर आप वो वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में या फिर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके वो वीडियो को देख लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों उस वीडियो में आप सबका काफ़ी प्यार मिला है, तो वो वीडियो को देख के बहुत ही आप आसान तरीके से किसी भी उम्र के जैसो सर्टिफिकेट बना सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।